तो बच्चों लास लिक्टर में आपको एक से इस 10.3 के फर्स्ट्री कोश्टन्स वोल प्वाई थे तो नेक्स्ट फोर्शन्स फॉर्मूले बताएंगे जो नेक्स्ट कोश्टन्स पें एप्लाई हो रहे हैं तो वर्थर्च फार्जिवला पर्पेंडिकूलर डिस्टंस फार्मुला अग Stevens चुर्फ एं है है प्रपेंडिकूलर डिस्टंस फार्मुला जो अधर किसी एंग फॉइंड रिस्टंस क yellow जीogi 아 आज प्रपेंटिग्र इसक्र फॉन को यह स्थिस्टर्ट कींश करें॥ क कई फो ड समेंटिक्स प्रिमिकर करते हो तो यह दिस्ट को अगया सब्सक्राइल और जान्यक्तु वह लिस्टर्थ लेकिन अगर किसी पॉइंट का डिस्टन्स किसी स्टेट मैं से भी आना है एक स्टेट लाइन पे जाकर एक स्टेट लाइन पे जाकर अगर किसी पॉइंट का डिस्टन्स किसी स्टेट लाइन से निकालना है उस फॉर्मूले को बोलते हैं पर पेंटिकलर डिस्टन्स फार्मूला वो कैसे रहे हैं आपने सिंप्ली इस एक सब्सक्राइब को स्टेट लाइन में एक सी जगह पर पूट कर रहे हैं वाई को वाई की जगह पर पूट कर रहे हैं बाकि सी एक जगहा ओर डाल देंगा अंडरूख एस पर पीस्टेट सिंप्ली आप प्लाई कर देगा आपको मैंटर से खाया है ठीक है बच्छों तो सिंप्ली आप इसको लर्न करेंगे समझेंगे कि यह फॉर्मूला ठीक है ऐसे प्लाई करता है फिर उसके बाद हम बता र पैरलल लाइनस स्पोस्क्रों आपके पास दो पैरलल लाइनस हैं अंसीडर आएकस प्लस बीवाई प्लस प्लस पीवाई प्लस सीवाई एकोल टू जीरो एड अनधर लाइन एकस बीवाई सीटू इंपर दियो बचो कीपिर माइन दो लाइनस कभी पैरल रोतिया जब उनकी स्वोप इकोल रोतिया हम बता चुक है यह सब कुछ तो मैंने बो लाइनस कैसी देए अगर मैं इस लाइन की स्वोप निकाना तो फर्स्ट की तो अब भलोगे सर्ग मान से डिनोट कर लो म माइनस कोफिशेट O HEX डवाइन गगोशेंट ओ अगर मेरे तो सेकिंड लाइन की स्वोप डिकानी हो, M2 से और रोत रोत sut, इड़ कोफिशेट O HEX ओवर कोफिशेंट of Y दोनों की स्वोप इकोल है तो लाइन पैरल हम थ तो मैंने दो पैरलल लाइनस में डिस्टर्स तभी तो मेरे दोनों लाइन में X और Y के कोफिशेंट सेम रखें लेकिंगे यहां भी यह भी यह भी सिरफ C1 और C2 को चेंड गिया ताकि दोनों की स्लोप अगर सेम है तभी तो हम कैसे देगे की लाइन सब्सक्राइब तो अगर लाइन कुछ ऐसी हैं जिसमें X का कोफिशें सेम है दोनों में तो वो लाइस प्याल होती है अगर लेस्दों की स्लोप रिकicide है सो Mole और रिखने है ओवर अंधरूंट कोफिशेंट आइक्स किया प्लीशंट गोषेंट गाए कोफिशेंट पे डिस्टेंस कैसे थी आना है C1 और C2 को माईस कर तो जान C2 और C1 को माईस कर तो व ओमारी बच्ची है C1 गतला है जान C2 गतला है लोसी आर चाहिए अंडेरों डीस्टेंस को करें हो फोलाई एक धीक है थेका बचों के लिए निस तो यह कोश्चीन नूमेर फोर find the distance of the point find the distance of the point minus 1,1 from the state line from the line 12 bracket में x plus 6 equal to 5 bracket में y minus 2 तो बच्चो डिस्टन्स निकाला है पॉइंट का लाइन से तो हमने यह अभी बताए आपको कि किसी पॉइंट का डिस्टन्स लाइन से कैसे निकालते हैं तो देखिए और पैंडिकला डिस्टन्स फार्मुला तो एक्वेशन ओफ नाइन क्या है तो इसका डिस्टन्स हमें स्टेट लाइन से निकालता है प्रपेंटिकला डिस्टन्स का अभी आज ने पर आया तो बेसिकर ही आपको यह एक्स कोडिने को एक्स की जगाँ पर जाना है देखिए एक्स कोडिने को इसको एक्स की जगाँ पर रखा दो माइकस पाइड वाइड की जगाँ पर य कोडिने करका दो फिर सभी को मोड दे रखा तुकि डिस्टन्स कभी नेग्टिव नहीं होता अंडरूट कोफिशन्ट ओफ एक्स किया अभी बच्छो आज ही पता है यह पर पूंदा तो How to find distance of a point from the line, ie point ka x coordinate x ko dae do y coordinate y ko dae do 82 मोड में, drive 82 नीचे का है ऑच्छ चाच ज Алबो में नीचे का है यह प्लस जो भी जुबी y काच्छ एच्छ आच का स्कीया एक टीन में 17 माइनस कर दो ठीक है बच्छो 65 आए अयोग दो तो 65 का मोड ओवर 169 का अंडरूट तो बच्छो मोड का काम क्यों होता है नेक्टिम नुम्मर को पोस्टी रखो कर दो पोस्टी को पोस्टी भी नहीं दो तो 65 को मोड 65 भी होगा अगर माइनस 65 होता है फिर बीव पोस्टी पोस्टी नहीं तो यह 30 है इसको स्क्राइब तो D कर दी कर दी तो distance is 5 units समनना ही सब को, very easy सब next we have question number 5 question number 5 find a point on the x-axis find a point on x-axis which is whose distance from the line whose distance from the line x over 3 plus y over 4 equals to 1 are 4 units find a point we have to find a point on the x-axis which distance from the line x-axis y-coordinate 0 होता है कोई भी point other x-axis पे में point भी x-a ओनी लेकिन x-axis में point y-coordinate 0 होता है y-axis पे x-coordinate 0 होता है let required point on x-axis be a,0 so we have to find a point on the x-axis whose distance from this line 9 पांजी है इसको आप अल्सेम लेंगे 4x plus 3y टोयरा वेल्सेम हाना है बच्छो cross multiply किया तो भी आप state line हमने इसको जंदल फोर में लिख लिए 4x 3y तो इस इस आप गिवन लाई हमें according to given what is given distance of point distance of point कौन सा point जो x-axis में है निकाना है हमने इस पोस्ट किया तो distance of point a0 from line 1 इसके रद्व में 4B लिए है तो वी अप गिवन distance of point from the line is 4 तो how to find the distance आपने x कौनियल तो x पे दे जाना है यह x कोईदियल पॉइंट का x को दे जाना है y के जिवा पे y कोईदियल दे जाना है 0y को दे लिए माइनस 12 मोड में रिखना है और नीचे क्या है अंडरूट एक्स का जो कोफिशेंट है उसका स्किया तो डिस्टन्स डिस्टन्स हमें धिया हुए 4 तो दी की वेलू तो गिवन है 4 तो बच्छो 4A 3 दो 0 0 माइनस 12 16 प्लस 9 तो बच्छो भी है 4 एक्वार तू मोड एस 4A माइनस 12 ओवर 25 माइनस 5 होता है क्रोस मंटिप्ला ही किया तो दिस इस जैसे ही हमने मोड को खतम किया तो में लिखना पड़ेगा plus minus 20 क्योंकि बच्छो अगर मोड के अंदर वरी लिक्वांट की 20 होगी तो उसका है अगर मालो कि यह मैंनस 12 तो उसका मोड सुन्टी हो तो अंदर वा नमबर 20 वह हो सकता है तो जब भी आपको मोड करना है इस नमबर के साथ एक पर प्लस 20 एक बाद माइनस 20 तो बच्छो हमने 20 के साथ भी एक वेलोली कानी है और माइनस 20 के साथ भी एक वेलोली कानी है तो required points are required points are बच्छो एक में लोग इन यह यह point मैं हो सकता है जहाँ यह point मैं हो सकता है तो therefore these are the required points on the x-axis जिनका distance is stable line से 4 weeks this is the answer आईखो clear दो ठीक है बच्छो अच्छों को समझे शूंता है तो question no.6 पुई है बड़े easy sums है find the distance between the lines तो देखे हमने दो लाइस में distance नहीं आना है तो यह अभी आपको सीखा रहा है तो question 6 plus part lines are 15x plus 8y minus 34 equal to 0 and 15x plus 8y plus 31 equal to 0 तो बचो करियर दी इस line की slope first line की slope कितनी है suppose करो m1 जे दिनोट किया minus coefficient of x over coefficient of y slope of line 2 m2 जे दिनोट किया minus coefficient of x over coefficient of y तो दोनों की slope equal है तो यह है आपको कहना पढ़िए lines are better तो lines better है तो आप देखे and compare line 1 and 2 with जब आए ax plus by plus c1 equal to 0 and ax plus by plus c2 equal to 0 क्योंकि रखिये यहाँ पे दोनों सेम है x-ecoefficient, y-ecoefficient तभी तो इसको a, b, a और b c1, c2 different है समझाए दको के so distance is given by इस फोर्मूला अभी आपको जान करवाया है a square plus b square तो बचो c1 के तरह है यह constant minus compare करिए minus 34 minus c2 के तरह है 31 बचो, a के तरह है 15 16 week track, 8 solve it to require distances तो इसको, 24, 35 और 65 आपका, पाचो minus 65 over 215 ौध बचो, 25 225 8 बचो, 64 तो बच्छो दी इस माइनस मोड में खत्व हो जाता रहा है, तो 65, 289, तो अस करिए संग लिए, 289 तर रूट 17, हाई हो ग्रेयर अस अको, तो दिस इस अ रिक्वायर दिस्टंस बट्वीन तू पहले लाइस, दोनों की स्लोप सेम है, लाइस पहले, एक इतना है 15, भी है 8, दो उनों में AB सेम है, इस इस C1, इस इस C2, formula for finding distance between two lines, C1-C2 over hundred, a scale plus 20 सबस्क्राइब करें सब्सक्राइब तो नियुक्ति आगे तो आपको अगे लुक रहेंगे थैंक व्लिमाइच टेक